हरी ओम तत्सत अध्यात्म रमायन बालकान पंचम सर्ग मारीच और सुबाहु का दमन्त तथा अहिल्या का उद्धार श्री महादेव जी बोले हे पार्वती तद उब्रांत श्री विश्वा मित्र जी के सहित वे दोनों भाई एक रात मुनि जन संकुलित अती सुन्दर उस काम आश्रम नामक वन में रहकर प्रात्यकल होते ही दीरे दीरे वहां से चले तब वे सब सिद्ध और चारणों से सेवि सिद्ध अश्रम पर आए वहां के रहने वाले मुनि जनों ने विश्वा मित्र जी की आग्या से शी गृता पूर्वक ग्राम और लक्षमन का बड़ा सतकार किया तदंतर श्री राम चंद्र जी ने विश्वा मित्र जी से कहा हे मुने आप दिक्षा में स्थित होईये और ह ये महाबाग हमें केवल यह दिखा दीजिए की वे राक्षस साधम कहा है तब मुनिवर ने बहुत अच्छा कहे कर अन्य मुनियों के साथ यग्य करना आरम कर दिया मध्यान के समय मारीच और सुबाहु नामक वे दोनों प्रकार के काम रूपी राक्षस रक्त और अस्तियो की वर्षा करते दिखाई दिये बुद्धिमान राम ने भी दो बांड लेकर धनुष पर चड़ाए कंड प्रियंत खीच कर अलग अलग दोनों राक्षसों पर छोड़ दिये उन में से एक बांड ने मारीच को अकाश में घूमते हुए सो योजन की धूरी पर समुद्र में गिरा दिया यहे एक बड़ा ही अश्चरेस हो गया दूसरे अगनी में बांड ने शन भर में सुबाहु को भस्म कर डाला तथा उनके अनन्य अन्य अन्याई थे उन सब को तुनंत ही लक्ष्मन जी ने मार डाला उस समय देवताओं ने लक्ष्मन जी के सहित श्री रगुना जी पर फूल बरसाए देव दुदुम्भी ने बाजो का घोश किया तथा सिद और चारंगर उनकी स्तुती करने लगे विश्वामित्र जी ने रगुनाज जी का भली प्रकार पूजन किया और उन्हें गोद में ले नेत्रों में भक्ती पूर्वक प्रेम अश्रु भर कर गले लगा लिया फिर भाई लक्ष्मन के सहित राम को पकेफल आदी खिला कर पुरान और इतिहास आदी की मदुर कत्ताय सुनाते रहे इस प्रकार तीन दिन बीट गए चोथा दिन आने पर विश्वामित्र जी ने राम से कहा हे राम महात्मा जनक जी का बड़ा भारी यग उस सुद्रिन धनुष को तुम देखोगे और महाराज जनक तुम्हारा भली प्रकार सतकार करेंगे विश्वामित्र जी की इस प्रकार कह मुनियों को और रागलम्रक्ष्मन जी को साथ ले गंगा जी के निकट मुनिश्रेष्ट गौतम जी के उस पवित्र आश्रम पर हुआ था और जहां अहिल्या तब कर रही थी कमल नयन श्रीमान राम जी ने उस आश्रम को मुरिक पक्षी तथा नाना प्रकार की जीवों से रहित देख मुनिवर कौशिक से कहा यह पत्र पुश्प और फल आदी से संपन तथा जीव चुन्य महान आश्रम जो बड़ा सु रहा है आप इसका सव वृतांत यथावत कहिए तब विश्मा मित्र जी बोले हे राम इस आश्रम का पूर्व वृतांत सुनो पहले इस आश्रम में जगत पिख्यात धार्मिक श्रेष्ट मुनिवर गौतम जी की तपस्या द्वारा श्री हरी अरादना करते हुए रहते थे उनके ब्रह्मचदय से संतुष्ट होकर वगवान भ्रह्मा जी ने उनकी सेवा के लिए उन्हें अहिल्या नाम की एक लोग सुन्दरी सेवा परायना करन्या दी और तब स्रव प्रवत गौतम जी उस अहिल्या के साथ रहने लगे देवराज इंद्र अहिल्या के रूप ला गौतम के रूप में आईल्या के साथ रवन कर जल्दी से वहां से चलते बने इसी समय मुनी भी वहां लोट आए उसे अपना रूप धारण वहां से जाते देख गौतम मुनी ने अत्यंत को पित हो कर कहा रे दुष्ट आत्मन रे अधम मेरे रूप को धारण करने वाला देवराज इंद्र हूं मेरी रक्षा कीजिए मुझ पापात्मा ने बड़ा ग्रिनित कारे किया है तब गौतम ने क्रोट से आँखे लाल कर देवराज को श्राब दिया हे दुष्ट आत्मन तु योनी लंपठ है इसी लिए तेरे शरीर में सहस्र भग हो जाएं इस प्रका कर गौतम जी ने कहा हे दुष्टे तु मेरे आश्रम में शिला में निवास कर यहां तु निराहार रहकर दूब बायू और वर्षा आदी को सहन करती हुई दिन रात तपस्या कर और एकागर चित से हिर्दे में विराजमान परमात्मा का राम का ध्यान कर अब से यह मेरा आ अंदन श्री राम चंद्र जी भाई लक्ष्मन के साथ आएंगे जिस समय वे तेरी आश्रय भूद्शिला पर अपने दोनों चरण रखेंगे उसी समय तु पाप मुक्त हो जाएगी तथा वक्ती पूर्वक्ष्री राम चंद्र जी का पूजन कर उनकी परिक्रमा और नमश पूर्वक्ष तूती कर श्राप से मुक्त हो जाएगी फिर पूर्वत मेरी सुक पूर्वक्ष सेवा करने लगेगी ऐसा कहकर महर्शी गोत्नम परवत्रेष्ट हिमालय पर चले गए ही रगुश्रेष्ट उसी दिन से यह अहिल्या वायू भक्षन करती हुई कठोर तपस्य में स्थित हो आपके चरणरज के स्पर्ष से कामना करती हुई आज तक प्राणियों से अलक्षिता रहकर अपने शुब आश्रा में रहती है ही राम अब तुम भ्रह्मा जी की पुत्री गोतम पत्नी अहिल्या का उधार करू मुनिवर विश्पा मित्री जी ने ऐसा कहा व्गृतप में स्थित अहिल्या को दिखलाया तब श्री राम चंद्री जी ने अपने चरन से उष्पष कर तपस्मिनी अहिल्या को देखा उसे देख कर बगवान राम ने मैं राम हूँ ऐसा कहकर प्रणाम किया तब अहिल्या ने रेश्मी पिताम बरधारन किये श्री रगनाजी को देखा उनकी चारों बुजाओं में शंक चक्र गदा तथा पद्म सुभोश शुशोबित थे गंदे पर धनुश्मान विराजबान थे तथा साथ में श्री लक्षपन जी थे उनका मुख मुस्कान योक्त नेत्र कमल दल के समान और वक्षेस्थल श्री वच्सांग से शुशोबित था अपने नील मड़ी सद्रिश शाम पे ग्रह से वे दसो दिशाओं को प्रकाशित कर रहे थे रमानाथ श्री रामचंद्र जी को देखकर अहिल्या के नेत्र में हर्ष से खिल गए और उसे मुनिवर गोतम के वाक्यों का स्मरण हो आया तब उन्हें साक्षात नारायन जान उस अनन्दितार ने अध्यादे से उनका विदिवत पूजन किया और नेत्रों में आनन अश्रू भर स्रास्टांग दंडवत प्रणाम किया और फिर बोली कमल नैन भगवान राम को देख सरवांग से पुलकित हो गरगदवानी से उनकी स्तूती करने लगी अहल्या जी बोली हे जगन निवास आपके चरण कमलों के रचकन का स्पर्ष कर आज मैं किरतार्थ हो गई अहो बड़े भागे की बात है आपके जिन पादार विंदो का रम्मा और शंकर आदी एक आगरिचित से सरवदा अनुसंधान किया करते हैं उनी का आज मैं स्पर्ष कर रही हूँ हे राम आपकी लिलाएं बड़ी विचित्र हैं आपके मानुश भाव से संपूर्ण जगत मोहित हो रहा है आप पूर्णा नंदमय हैं और अतिमाया भी हैं क्योंकि चरण आदी हीन होकर भी आप निरंतर चलते रहते हैं जिनके चरण कमल से पराक्से पवित्र हुई श्री गंगाजी शीव और ब्रह्मा आदी जगदीश्वरों को भी पवित्र करती हैं आज साक्षात्वे मेरे नेत्रों के विशे हो रहे हैं मैं अपने पोव्र कृत्पुन्य कर्मों का किस प्रकार वर्णन करूं जिनोंने पर बजना चाती जिनने चरण कमल की रज को श्रूतियां भी ढूनती हैं जिनकी नाभी से उत्पन हुए कमल से प्रह्मा जी प्रकट हुए हैं तथा जिनके नाम अम्रेत के भगवान शंकर रसिक हैं उन्ष्री राम चंद्र जी का मैं अपने हिर्दे में अहर निश्ध्यान कर करती हूं जिनके अफ्तार चरित्रों का नारद आदी देवरिशी गण ध्रम्मा और महादेव आदी देवेश्पर गण और आनंद अश्रों से जिनके कुछमंडल भीगे हुए हैं वे सरस्पती जी भी श्री ब्रह्मलोप में निरंतर गान करती हैं उन्प्रभु जी की मैं शरण लेती हूं उन्हीं परम पुरुष परमात्मा राम ने संसार पर अनुग्रह करने के लिए एक स्वयम प्रकाश अनंत और सब के आदी कारण होते हुए भी यह जगन मोहन माया रूप धारण किया है जो अकेले ही संसार की उत्पत्ति स्थिति और नाश के लिए अपनी माया के गुणों का आश्रेकर ब्रह्मा विष्णु और महादेव नामक विभिन्न रूप धारण करते हैं बेस्वतंत्र और परिपून आत्मा आप ही हैं हे राम आपके जिन चरण कमलों को श्री लक्ष्मी जी अपने वक्षिस्थल पर रखकर बड़े प्रेम से लाड़ लडाती हैं जिनोंने पूर्वकाल में बली बंधन के समय एक ही पग में संपून त्रिलो की मापली थी तथा अभिमान हीन मुनि जन जिन का निरंतर ध्यान करते हैं उन आपके चरण कमलों को मैं नमस्कार करती हूं हे प्रबो आप ही जगत के आदिकारण आप ही जगत रूप और आप ही उसके आश्रे हैं तथा पी आप समस्त प्राणियों से प्रिथक हैं और अध्यूतिय परभ्रम्म से प्रकाश्मान हैं हे राम आप ओमकार के वाच्चे हैं तथा आप ही वाणी के अगोचर परमपुरुष हैं हे प्रबो वाच्य वाचक भेट से आप ही सम्पून जगत रूप हैं हे राम आप अकेले ही बहु रूप मई माया के आश्रे से कार्य करण कर्तद्प फल और साधना के भेट से अनेक रूपों में भासमान हो रहे हैं आपकी माया से जिनकी बुद्धी मोहित हो रही है वे लोग आपका पास्विक रूप नहीं जान सकते आप माया पती परमेश्वर को वे मूड जन साधारण मनुष्य समझते हैं आप अकाश के समान बाहर भीतर सब और विराजमान निर्मल असंग अचल नित्य शुद्ध बुद्ध सत्य स्वरूप और अवे हैं हे विभो मैं मोड और अज्यानी इस्त्री जाती भला आपके तत्व को क्या जानूं अतै हे राम मैं अनन्य भाव से आपको सेक्डों बार नमशकार करती हूं हे देव मैं जहां कभी भी रहूं कहीं भी रहूं वहीं सरवदा आपके चरण कमलों में मेरी आसकती बनी रहे हे पुरुशोत्तम आपको नमशकार है, हे भक्त वस्तल आपको नमशकार है, हे रिशीकेश आपको नमशकार है, हे नारायन आपको नमशकार है, जो संसार के एक मात्र भायदूर करने वाले हैं, करोडो सूर्यों के स्वामी प्रकाश मान हैं, करकमलो में धनुश और बान धार शाम मेक के समान आभावाले हैं, सुवर्ण के समान पीतवस रधारन किये हैं, रत्य जडित कुंडलों से सुशोबिध हैं, तथा जिनके कमल दल के समान अति सुन्दर विशाल नेत्र हैं, भाई लक्षमन सहित उन्ष्री रगुनाची की मैं स्तुती करती हूँ, इस प्रकार स मुख खड़े हुए, साक्षात परम पुरुष्री रगुनाची की स्तुती परिक्रमा और वंदना कर वह उनकी आग्याले शीकरी अपने पती के पास चली गई, जो पुरुष अहिल्या के किये हुए इस स्त्रोत को भक्ति पूर्वक पढ़ता है, वह समस्त पापों से मुक पूर की कामना से इसका भक्ती रूप पूर्वक पाट करें, तो वह एक वर्ष में ही शेष्ट पुत्र उसे प्राप्त होता है, तथा श्री रामचंद्र जी की कृपा से उसकी समस्त कामनाएं पूरी होती हैं, रामण का वद करने वाला, गुरु इस्त्री से भोग करने व पाला तथा निरंतर भोग आसक्त रहने वाला पूरुष भी यदि अपने हृदे में विराजमान श्री रग्माच जी का भक्ती पूर्वक नित्य स्मरण करता है, और उनका ध्यान करते हुए इस स्त्रोत का पालन करता है, तो वह मुक्त हो जाता है, फिर स्वाधर्म पराय पुर्षो की तो बाद ही क्या है, इती श्री मद अध्यातम रमायन, उमा महेशपर समवादे, बाल कांडे, अहिल्य उद्धरन, नाम पंचमा सर्गहा, समाप्त, हरी ओम, तत्सत